बहराईच में दुर्गा पूजा विसर्जन के दोरान होई घटना को लेकर हनुमान गड़ी की पुजारी राजुदास का ब्यान सामने आया है आपको बता दी कि उन्हों ने कहा कि बहराईच की घटना बहुत ही दुर्भाग पूर्ण है और इसका पुन जोर विरोध किया औ उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार या गुंडे माफिया मवाली त्रस्त और परिशान रहते हैं फिर भी दवंगईयों की होसले बुलंद है वही गोपाल मिश्र की हत्या पर बोले कि जिस प्रकार उनकी हत्या कर दी जाती है इसके बाद या मामला तुल पकड़ता है वही पुजारी राजुदास ने विपक्षपा निसाना साते हुए भी बेयान दिये हैं और अगर उस पे थोड़ा सा बात हुई तो जिस प्रकार से गोपाल मिश्र की हत्या कर दी जाती है और उसके बास ये मामला तूल पकड़ता है उत्तर प्रदेश सांत प्रदेश था इसको दंगाईयों ने असांती की ओर ले जाने का प्रयास कर रहा है मुझको लगता है कि योगी जी सरकार की जो प्रशासन की बेवस्ता है जो भी लोग इसमें गुनागार है वो बचेंगे नहीं इनकाउंटर होगा बुल्डोजर चलेंगे तब फिर से विपक्षी चिलाना सुरू कर देंगे कि एक कौम को परिशान किया जा रहा है सिर्फ राम नोमी में सिर्फ दुरगा पूजा में सिर्फ घनेश उस्समें ही दंगे बवाल होते हैं इनके जब तीज देवार होते हैं तो हिंदू कभी नहीं दंगला बवाल करता हैं सांति पूर्वक हो जाते हैं हिंदू कभी नहीं विरोध करता है चाहे जिस प्रकार से मोदी जी खिला बोलते हैं, योगी जी खिला बोलते हैं, किरंगे भारतेरे टुकुरे होंगे, ऐसे नारे लगाते हैं, सर्तन से जुदा की बात करते हैं, फिर भी किसी भी प्रकार से हम लोग इतराज नहीं करते हैं, किसी हिंदू परिवार के द्वारा, सनातनियों के द्वा मैं उम्मीद करता हूँ कि गुपाल मिस्रा की जो सहादत हुई है गुपाल मिस्रा जो सहीद हुए है जो है ऐसे हम लोग जाने नहीं देंगे